जय हिंद स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का डीसी मैथ्स पे। जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर ने 2023 में होने वाले टेंथ और ट्वेल्थ एग्जाम का समय सारणी टाइम टेबल रिलीज कर दिया है। जी हाँ, आज प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से ये उन्होंने कुछ समय सारणी दिया है। जैसा कि अगर हम देखें class 10th की, तो ये 2 मार्च से स्टार्ट होकर स्टूडेंट 24 मार्च तक आपका पूरा फिनिश हो जाएगा आपका एग्जामिनेशन का काम। वहीं अगर हम 12वीं की देखें, ट्वेल्थ की देखें, तो ये 1 मार्च से स्टार्ट होने वाला है और 31 मार्च तक चलने वाला है। अर्थात सबसे पहले किसका, ट्वेल्थ का होगा 1 तारीख से, और 2 तारीख से आपका हो जाएगा टेंथ का एग्जामिनेशन स्टार्ट। और अगर समय की बात की जाए तो हमेशा से जो चला आ रहा है गोल्डन टाइम मान सकते हैं आप बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। टाइम की बात करें तो ये प्रातः 9 बजे से लेकर बारह बज के पंद्रह मिनट तक होने वाला है। अगर इस 15 मिनट एक्स्ट्रा की बात की जाए, आप अगर सोच रहे होंगे तो 3 घंटा से ज़्यादा मिल रहा है, तो नहीं, ऐसा नहीं होता, ये 3 घंटा ही है। ये जो 15 मिनट होता है इसमें आपको 9 बजे तो पहुंच जाना है अपने रूम पे, अपने जहां आपने एग्जामिनेशन लिखना है वहाँ। उसके बाद नौ बज के पाँच मिनट को आपको मिल जाएगा आपका आंसर शीट। उसके बाद नौ बज के दस मिनट में आपको मिल जाएगा इस तरह से क्वेश्चन पेपर 5 मिनट पढ़ने के लिए। इस तरह से टाइम डिस्ट्रीब्यूट रहता है। तो 15 मिनट आपको एक्स्ट्रा नहीं मिल रहे हैं, आपके ही हित में 15 मिनट यहाँ ऐड किया जाता है। सो, सभी चीज़ें यहाँ हैं। अगर हम डिटेल में अगर चर्चा करें इसमें, तो class 10th की अगर हम बात करें तो स्टूडेंट इसका कॉपी मैं यहाँ लगाने वाला हूँ, यहाँ आप देख पा रहे हो। तो अगर हम बात करें 2 मार्च की, तो प्रथम में आपका हिंदी रहने वाला है। हिंदी जो भी पढ़ते होंगे आप, हिंदी विशिष्ट, हिंदी सामान्य और जैसे भी सामान्य हिंदी, वो अगर एक दिन के गैप के बाद अर्थात 4 तारीख को आपका इंग्लिश रहने वाला है। और वैसे ही सबसे मज़ेदार चीज़, सबसे अच्छा जो गणित विषय है मैथ्स के लिए स्टूडेंट्स को काफ़ी समय मिलने वाला है स्टूडेंट। जी हाँ, यहाँ 4 तारीख के बाद 10 तारीख को, जी हाँ आप देख सकते हैं 10 तारीख को आपका मैथ सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन रहने वाला है। 4 से लेकर 10, लगभग 5 से 6 दिन काफ़ी अच्छा समय मिलने वाला है। सो आप बेहतर तरीके से एग्जाम दिलाने वाले हैं स्टूडेंट पूरी तैयारी से। चलिए अगर हम बात करें विज्ञान विषय की, तो ये 13 तारीख को आपको दिलाना है और 15 तारीख को आपको दिलाना है। अगर व्यावसायिक पाठ्यक्रम है कोई भी अगर है, जैसे कि मीडिया रिटेल, इस तरह से अगर कोई सब्जेक्ट है तो वो। और 17 तारीख को सामाजिक विज्ञान है और 21 तारीख को है आपका तृतीय भाषा संस्कृत। और अन्य आप देख पा रहे हो मराठी है, उर्दू है, पंजाबी, इस तरह से बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं। और शुक्रवार को आपका 24 तारीख पड़ने वाला है, तो यहाँ आपका बहुत महत्वपूर्ण एग्जामिनेशन आप मान सकते हैं। दृष्टिहीन छात्रों के लिए संगीत का जो एग्जामिनेशन होगा और मूक व बधिर छात्रों के लिए ड्राइंग और पेंटिंग का जो एग्जामिनेशन है वो रखा गया है स्टूडेंट। सो अगर एक सामान्य छात्र की बात की जाए तो वो 10वीं की छात्र की बात की जाए तो वो 2 तारीख से लेकर 21 तारीख तक एग्जामिनेशन में बैठने वाला है। अपने कड़ी में अगर हम बात करें 12th की, तो 12वीं के स्टूडेंट्स 1 तारीख से लेकर 31 मार्च तक अपना एग्जामिनेशन देने वाले हैं। सो इसका मैं कॉपी यहाँ लगा दिया हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, डिटेल्स आप अपने हिसाब से देख सकते हैं स्टूडेंट। एक और बात स्टूडेंट, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अभी कुछ लगभग माह भर से हमारा वीडियोस नहीं आ रहा है, इसके पीछे कुछ कारण है। हम आपके लिए कुछ काम कर रहे हैं और कुछ अच्छे के लिए। ये जो सीरीज़ चल रहा था उसको हम थोड़ा सा होल्ड पे रख के हम आपके लिए एक नया सीरीज़ लाने वाले हैं। I hope आप लोगों को इंतज़ार होगा, कईयों का कमेंट भी आया है, कमेंट भी आया कि कैसे वीडियोस नहीं आ रहे हैं, क्या कारण है इस तरह से। तो मैं उन सबको बताना चाहूँगा कि आप ही लोगों के लिए कुछ काम कर रहे हैं। हम हम उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेके आने वाले हैं जिनको अगर आप कर लेते हैं तो I hope अपने आप में आप इतने तो कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि आप एग्जाम आराम से निकालेंगे। अगर बेहतर करने की बात है तो बेहतर करने के लिए तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी स्टूडेंट, और मेहनत करने से आप नहीं घबराते। हमें इस बात का पूरी पूरी तरह से विश्वास है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।